नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको माँ दुर्गा की कृपा की एक बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। किसी गांव में एक पति पत्नी रहते थे। उनका नाम राजेश और संगीता था। वो जमींदार थे और वो माता रानी के भक्त थे। वो दोनों रोज माता रानी के मंदिर जाया करते थे। उनके घर में किसी चीज की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उनके कोई औलाद नहीं थी। वह दोनों पति पत्नी इस वजह से बहुत दुखी रहते थे। वो दोनों संतान के लिए हर वो काम करते जिसे कोई भी बताता। डॉक्टर को दिखाते, दान पुण्य करते, साधु संतों के पास भी गए, लेकिन उनके कोई औलाद नहीं हुई। वो दोनों साधु संतों की सेवा भी मन लगाकर करते थे। हर उपाय करने के बाद जब कोई फल नहीं मिला तो एक दिन संगीता रोने लगी। तो राजेश ने पूछा, क्या बात है संगीता, तुम क्यों रो रही हो? तब संगीता ने कहा, अब मुझसे सहा नहीं जाता, अब तो ये जीवन बेकार लगता है। मैं जब भी किसी माँ बच्चे को देखती हूँ तो मुझे बहुत बुरा लगता है कि भगवान ने मुझे ये खुशी क्यों नहीं दी, मेरी किस्मत में बच्चा क्यों नहीं है। राजेश उसे समझाता है कि संगीता रो मत, धीरज रखो, माता रानी सब अच्छा करेंगी। हम दोनों रोज माँ के मंदिर जाते हैं तो माँ हमारी विनती जरूर सुनेंगी। दूसरे दिन वो दोनों माँ के मंदिर जाते हैं और माँ से प्रार्थना करते हैं कि हे माँ, हम सालों से आपके मंदिर आते हैं, हमारी विनती स्वीकार करो। माँ, आप सबकी झोली भरती हैं, मेरी भी झोली भर दो, मुझे भी औलाद का सुख दे दो। राजेश और संगीता पूजा करने के बाद घर आते हैं तो उन्हें रास्ते में एक औरत मिलती है। वो कहती है कि बेटी क्या हुआ, तुम बहुत उदास लग रही हो। तब संगीता ने कहा, हाँ माँ जी, मेरे कोई संतान नहीं है। हम माँ से यही विनती करके आ रहे हैं कि हमें कोई संतान दे दें। तब वह औरत बताती है कि ठीक है, मैं तुम्हें कुछ बताऊंगी, अगर वह काम तुम पूरे भक्ति भाव से करोगी तो तुम्हें संतान का सुख जरूर मिलेगा। तब संगीता कहती है, माँ जी आप बताइए, मैं हर काम करने के लिए तैयार हूँ। तब वह औरत कहती है, आप दोनों नीम और पीपल का विवाह कराओ, गरीबों को भोजन कराओ तथा गरीबों को कपड़े भी दान करो।
और हाँ, अब से तुम दोनों को जमीन पर ही भोजन करना पड़ेगा और रात को mata rani के चरणों में ही सोना पड़ेगा। अगर इसमें से कुछ भी छूट गया तो तुम्हें औलाद का सुख कभी नहीं मिलेगा, यह ध्यान रहे। तब संगीता ने कहा, ठीक है माँ जी, मैं ये सब करने को तैयार हूँ और मुझसे कोई भूल नहीं होगी। फिर वह उस औरत से विनती करती है, माँ जी, क्या आप ये सब काम होने तक हमारे साथ रहेंगी? अगर आप हमारे साथ रहेंगी तो हमें बड़ी खुशी होगी और हमारे काम में कोई भूल भी नहीं होगी। उस औरत ने कहा, ठीक है बेटी, जब तक तुम्हारी ये दीक्षा पूरी नहीं होती तब तक मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगी। दूसरे दिन राजेश और संगीता पीपल और नीम की पूजा करते हैं और जहां भी ये दोनों पेड़ इकट्ठे होते हैं वहां उनका विवाह संपन्न कराते हैं। गांव वाले ये सब देखते हैं तो कहते हैं, बेचारे राजेश और संगीता ने औलाद के लिए क्या-क्या नहीं किया। अब ये एक और दीक्षा, हे माता रानी, अब आप इनकी इच्छा पूरी कर दो। उस दिन की उनकी दीक्षा समाप्त होती है तो वे दोनों उस औरत से कहते हैं कि हे माँ जी, आज हमने गांव में जितने भी नीम और पीपल थे उन सबका पूजा पाठ करा दिया, सबका विवाह संपन्न करा दिया, अब क्या करना है? तब उस औरत ने कहा, अब तुम दोनों मंदिर के पास वाली नदी में जाकर स्नान करो और जमीन पर खाना खाओ। राजेश और संगीता नदी में स्नान करके आते हैं। तब तक वह औरत उनके लिए जमीन पर खाना लगा देती है। तब संगीता कहती है, माँ जी, आप क्या खाओगी? आपको भी तो भूख लगी होगी। तब वह औरत कहती है, नहीं, मैं अभी कुछ नहीं खाऊंगी, पहले तुम दोनों खाना खा लो। वो दोनों जमीन पर खाना खा लेते हैं। फिर वो औरत कहती है, आज की तुम्हारी दीक्षा पूरी हुई। और राजेश और संगीता मंदिर में ही सो जाते हैं और वह औरत भी वहीं सो जाती है। अगले दिन सुबह वह दोनों नदी में स्नान करके आते हैं। तब वह औरत कहती है, अब तुम दोनों नए कपड़े लेकर आओ। संगीता घर से नए कपड़े लेकर आती है। फिर वह औरत उन्हें ऐसी जगह ले जाती है जहां भूखे प्यासे लोग बैठे थे। उनके पास पहनने को कपड़े भी नहीं थे। संगीता उन्हें देखकर कहती है, बेचारे कितने गरीब हैं, मुझे तो इन पर दया आ रही है। तब वह औरत कहती है, बेटी, अब ये कपड़े तुम इन्हें दे दो। संगीता कपड़े देती है। तभी उनमें से एक औरत उन्हें दुआ देती है, आप दोनों अपने बच्चों के साथ खुश रहो। संगीता कहती है, क्यों माँ जी, तुम्हारे कोई बच्चे नहीं है क्या?
तब उसने कहा, हाँ है, बेटी है जो ससुराल चली गई और बेटों और बहुओं ने मुझे घर से निकाल दिया। यह कहकर वह औरत फूट फूट कर रोने लगती है। तब संगीता कहती है, माँ जी आप चिंता मत कीजिए, मैं आप सबके लिए खाने पीने और रहने का इंतजाम कर दूंगी। फिर राजेश और संगीता दोनों घर आते हैं। संगीता बहुत दुखी होती है। वह अपने पति से कहती है, राजेश अगर हमारे बच्चे हुए तो क्या वो भी हमारे साथ ऐसा ही करेंगे जैसा उस औरत के बच्चों ने उसके साथ किया? तब राजेश ने कहा, संगीता सब बच्चे ऐसे नहीं होते और फिर हमारे बच्चों पर तो माँ की कृपा होगी। अगर सब बच्चे ऐसे ही होते तो कोई भी माँ बाप अपने बच्चों के साथ नहीं रह रहे होते, इसलिए तुम चिंता मत करो और माता रानी पर विश्वास रखो। उस दिन शाम को राजेश और संगीता ने खाना खाया और वहीं सो गए। अगले दिन संगीता ने अपने हाथों से उन गरीबों के लिए खाना बनाया और खाना लेकर वो गरीबों को देने चले जाते हैं। फिर वो दोनों मंदिर आते हैं तो वह औरत कहती है कि तुम्हारी दीक्षा पूरी हुई, अब तुम माता रानी के दर्शन करो और पूजा पाठ करो। तब संगीता कहती है, माँ जी क्या हमारी औलाद होगी? तो उस औरत ने कहा, हाँ बेटी जरूर होगी, तुम ऐसे ही दान पुण्य करते रहना। कुछ दिनों बाद संगीता और राजेश रोते हुए मंदिर में आते हैं और कहते हैं, माँ हमारी विनती सुन लो, अब तो हमें औलाद दे दो। तभी वह औरत वहां आती है और संगीता के सिर पर हाथ रखकर कहती है, बेटी तुम्हें जरूर औलाद मिलेगी। यह कहकर माता रानी अंतर्ध्यान हो जाती हैं। तब संगीता को समझ में आता है कि वह औरत और कोई नहीं, माता रानी ही थी। तो वह माता रानी को धन्यवाद देती है और कहती है, माता रानी तो आज तक आप हमारे साथ रह रही थी, आपने हमारी दीक्षा पूरी कराई, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ दिनों बाद संगीता गर्भवती होती है और नौ महीने के बाद संगीता को एक पुत्र की प्राप्ति होती है। संगीता और राजेश की खुशी का ठिकाना नहीं रहता और वो दोनों माता रानी को धन्यवाद देते हैं और माता रानी के मंदिर आते हैं।
तथा दोनों जीवन भर माँ के कहे अनुसार दान पुण्य करते रहते हैं। mata rani की कृपा से संगीता और राजेश का जीवन खुशियों से भर जाता है। तो हे माता रानी, जैसे आपने अपने इन भक्तों पर अपनी कृपा की, वैसे ही अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। जय माता दी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।